नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है rohit singhal. स्टूडेंट, हम कैपिटल स्ट्रक्चर जो चैप्टर है उसको अब चालू कर रहे हैं। उसमें सबसे पहला जो टॉपिक है वो है गियरिंग। ठीक है, गियरिंग मतलब होता है लीवरेज। तो आज हम इसी को ही डिस्कस करेंगे इस क्लास के अंदर। फिर बाद में मेनली जो चैप्टर का फोकस रहेगा वो कैपिटल स्ट्रक्चर पर रहेगा। पूरा चैप्टर जो है वो डेप्ट फोकस है कि जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी अपन ने डेप्ट वगैरह अगर आपने देख लिया हो तो उसको, तो डेप्ट जैसे देखा था वैसे ही इस चैप्टर में डेप्ट पे ज़्यादा फोकस है कैपिटल स्ट्रक्चर में। और आप कह सकते हो या डेप्ट या इक्विटी दोनों के फ़ायदे नुकसान वगैरह ये सब चीज़ें हैं ज़्यादातर। तो सबसे पहले जो इस चैप्टर का टॉपिक है वो है गियरिंग, ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल। तो हम ये डिस्कस कर रहे हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बढ़िया टॉपिक है। ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान सुनना आप। देखो, गियरिंग मतलब होता है लीवरेज। गियरिंग मतलब होता है लीवरेज। लीवरेज जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है ऑपरेटिंग लीवरेज और एक Financial leverage. आप बोलेंगे सर लीवरेज मतलब तो बताओ लीवरेज क्या होता है। लीवरेज मतलब आप समझ सकते हो कि एक फ़ायदा है, एक बेनिफिट है या फिर एक रिस्क है। बेनिफिट भी हो सकता है किसी चीज़ से और उस चीज़ से लॉस भी हो सकता है। ठीक है, रिस्क, रिस्क ये है। जैसे लीवरेज क्या करता है, चीज़ों को एम्पलीफाई करने का काम करता है। ये सारे टर्म्स आपके लिए बिल्कुल अलग हैं, या मैग्नीफाई करने का काम करता है। देखो, बिजनेस में दो टाइप के रिस्क होते हैं, एक होता है ऑपरेटिंग रिस्क और एक होता है फाइनेंशियल रिस्क। बिजनेस में दो टाइप के रिस्क होते हैं, एक होता है ऑपरेटिंग रिस्क और एक होता है फाइनेंशियल रिस्क। ठीक है, तो ऑपरेटिंग रिस्क मतलब जो बिजनेस को ऑपरेट करने से रिलेटेड होता है। ठीक है, और फाइनेंशियल रिस्क मतलब जो बिजनेस में डेप्ट यूज करने की वजह से होता है। ऑपरेट करने की वजह से कैसे? ये बेसिकली होता है फिक्स कॉस्ट की वजह से। कौन सी फिक्स कॉस्ट? ऑपरेटिंग नेचर की फिक्स कॉस्ट।
और ये होता है क्योंकि डेप्ट में अपन, डेप्ट में भी फिक्स कॉस्ट इन्वॉल्व होती है, लेकिन डेप्ट में कौन सी फिक्स कॉस्ट इन्वॉल्व होती है? इंटरेस्ट, ठीक है। और, और कौन सी फिक्स कॉस्ट हो सकती है? Preference share dividend. Preference share को आप हमेशा डेप्ट मानेंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है ना, क्योंकि प्रेफरेंस शेयर आपको पता है एक, वैसे तो कई लोग डिस्प्यूटेड है प्रेफरेंस शेयर, आपने सुना होगा डिस्प्यूट के बारे में कि कई लोग इसको डेप्ट कहते हैं, कई लोग इक्विटी कहते हैं। इक्विटी इसलिए कहते हैं क्योंकि ये है तो शेयर ही, तो कई लोग इक्विटी कह लेते हैं। लेकिन डेप्ट कई लोग इसलिए कहते हैं क्योंकि इस पर एक तो फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड आता है, ठीक है ना, fix rate of dividend pay करना पड़ता है, हर साल पे करना पड़ता है, तो इसलिए कई लोग इसको डेप्ट कह लेते हैं। बट मोस्टली अब ये ज़्यादातर क्लासीफाई कहाँ पे होता है? डेप्ट के अंदर क्लासीफाई होता है। तो आपको कुछ बात समझ में आ रही है थोड़ी थोड़ी कि ऑपरेटिंग रिस्क जो है, ऑपरेटिंग लीवरेज, वो किस वजह से अराइज होता है? ऑपरेटिंग रिस्क की वजह से, और वो फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट है। फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट जैसे सैलरी, रेंट, इंश्योरेंस एसेट्रा, ठीक है। हम क्या करते हैं, सेल्स में से लेस करते हैं वेरिएबल कॉस्ट, क्या आता है बताओ? कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट लेस करते हैं तो आता है ईबीआईटी। ईबीआईटी को आप और क्या बोलते हो? ईबीआईटी को आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट बोलते हो या नहीं बोलते हो बताओ? हाँ सर, ईबीआईटी को हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट बोलते हैं। तो ये फिक्स कॉस्ट कौन सी नेचर की फिक्स कॉस्ट आप लेस करते हो? ये फिक्स कॉस्ट लेस करते हो ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। नॉर्मली आप लिखते नहीं हो यहाँ पे, लेकिन ये कौन सी फिक्स कॉस्ट होती है? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट होती है, salary, rent, insurance etcetera. Operating profit में से फिर हम क्या लेस करते हैं ईबीआईटी आने के बाद? इसमें से इंटरेस्ट लेस करते हैं। तो इंटरेस्ट भी तो फिक्स कॉस्ट है, लेकिन वो कौन सी फिक्स कॉस्ट है? नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। मतलब ये एक फाइनेंशियल लीवरेज का कारण बनती है या फाइनेंशियल फिक्स कॉस्ट है, ठीक है, जो हम डेप्ट पे पे करते हैं। देखो ये ऊपर भी फिक्स कॉस्ट थी, नीचे भी फिक्स कॉस्ट थी, लेकिन ये ऑपरेटिंग नेचर की है, नॉन ऑपरेटिंग नेचर की है, दोनों में ये डिफरेंस है। और फिर ईबीटी आता है, ईबीटी में से हम टैक्स लेस करते हैं। फिर ईएटी आता है, ईएटी में से हम प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड लेस करते हैं। तो preference share is again non operating fix cost, ठीक है ना। प्रेफरेंस शेयर पे जो डिविडेंड पे करते हैं वो भी हमारा वापस से नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट होता है। अभी तक हमने टॉपिक जो है वो ढंग से चालू नहीं किया, बस मैं केवल हल्का सा बैकग्राउंड देने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ ये रियल में कैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये बेनिफिट भी होता है और रिस्क भी होता है ऑपरेटिंग जो लीवरेज है और फाइनेंशियल जो लीवरेज है। फिक्स कॉस्ट कैसे फायदा भी दे सकती है बिजनेस में और नुकसान भी दे सकती है। पहले मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करता हूँ।
है ना। फिर अपन इसको टेक्निकली प्रूफ करेंगे। ज़्यादा बढ़िया क्या रहता है कि अगर आप सिंपल लैंग्वेज में समझ पाओ ना बिना फिगर्स के, तो वो एक बेस्ट चीज़ होती है, हमेशा ध्यान रखना। अब जैसे मान लो किसी बिजनेस की सेल्स है वन लाख की, ठीक है, और अभी आपको पता है कोरोना वाला टाइम चल रहा है, कोरोना की वजह से बार बार कई बिजनेस जो है वो इफेक्ट कर रहे हैं, टूरिज्म वगैरह ये सब चीज़ें। टूरिज्म आप देख लो, होटल इंडस्ट्री देख लो, ठीक है, कई इंडस्ट्रीज जो हैं वो कोरोना या कोविड की वजह से बहुत बुरी तरीके से इफेक्टेड है, जिसपे बार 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 दिक्कतें आ रही है। उनको सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है वो कौन सी कॉस्ट की वजह से होती होगी? वेरिएबल कॉस्ट की वजह से कि फिक्स कॉस्ट की वजह से? वेरिएबल कॉस्ट तो तब लगती है जब हम प्रोडक्शन करते हैं या सेल्स करते हैं, है ना, यही होता है। आपको पता है वेरिएबल कॉस्ट वेरी करती है, लेकिन फिक्स कॉस्ट क्या है, एक जगह खड़ी रहती है, स्थिर रहती है, तो चाहे कुछ भी हो जाए फिक्स कॉस्ट तो लगेगी ही लगेगी। मीन्स अगर आपकी सेल वन लाख है, पहले आपकी कोविड से पहले आपकी सेल्स वन लाख है, अब वो सेल कम हो गई एकदम से, वो आ गई ट्वेंटी थाउजेंड पे आ गई, वन लाख से सीधा आप बीस हज़ार पे आ गए, तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट भी प्रपोर्शनेटली कम हो जाएगी, तो चिंता की बात नहीं है, ठीक है ना। बट जो फिक्स कॉस्ट है ना, फिक्स कॉस्ट मान लो वो सिक्सटी थाउजेंड थी, तो वो पहले भी साठ हज़ार थी और अभी भी साठ हज़ार रहेगी। <coughs> रेंट कितना कोई रेंट में कटौती कर देगा, ठीक है। बहुत डिस्प्यूट हुआ था कोविड के टाइम पे रेंट के अंदर, मकान मालिक और जो जो मतलब ओनर होता है और एक जो लैंडलॉर्ड, टेनेंट और लैंडलॉर्ड में बहुत डिस्प्यूट हुआ था, बट करते नहीं है रेंट कम। तो सोचो आप वो रेंट वगैरह जितनी फिक्स कॉस्ट है ना वो खड़ी ही रहती है, ठीक है, तो कितना ज़्यादा दुख देगी। एक तो ये बात समझ में आई आपको। तो हमने बात करी ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट की। अब आप सोचो आपकी सेल वन लाख है, आपकी सेल बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर गई एकदम से, किसी भी रीज़न की वजह से मार्केट में बहुत अच्छा ग्रोथ हुआ और आपकी सेल वन लाख से सीधा फाइव लाख पहुंच गई। आपकी फिक्स, आपकी जो वेरिएबल कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट भी प्रोपोर्शनेटली इंक्रीज कर जाएगी, मानते हो ना ये बात। बट फिक्स कॉस्ट क्या रहेगी, अपने यहाँ पे स्थिर रहेगी, खड़ी रहेगी। अब आपको ये फ़ायदा देगा, अब आपको ये फ़ायदा देगा। मान लो पचास हज़ार की फिक्स कॉस्ट पहले थी, अभी भी पचास हज़ार की फिक्स कॉस्ट रहेगी, तो क्या हुआ आपका बताओ, फिक्स कॉस्ट खड़ी रही एक जगह पे, लेकिन आपका सेल इंक्रीज हुआ तो कितना ज़्यादा बेनिफिट हुआ, हुआ या नहीं हुआ? लेकिन पहले वाले केस में अगर सेल एक लाख से सीधा बीस हज़ार पे आ गई, सेल बहुत कम हो गई, तो फिक्स कॉस्ट पचास हज़ार की पचास हज़ार रहेगी। छोड़ो फिगर्स अगर याद नहीं रहते तो सिंपल आप ये सोचो कि सेल अगर कम हो गई तो फिक्स कॉस्ट थोड़ा कम हो रही है, तब तो वो सेम रह रही है। तब ये क्या कर रहा है, बिजनेस में रिस्क पैदा कर रहा है, तब ये नुकसान देगा हमें। बट अगर हमारी सेल बढ़ गई खतरनाक तरीके से, तब हमें बिजनेस के अंदर क्या होगा, बहुत बेनिफिट होगा कि हमारी सेल बढ़ गई है लेकिन फिक्स कॉस्ट उतनी की उतनी है।
समझ रहे हो? ये मैंने ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट के बारे में बताया आपको, इस तरीके से बताया है ऑपरेटिंग लीवरेज। चलो मैं अब इसको आपको डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ, Financial लीवरेज को। आपकी सेल पहले वन लाख थी, आपने थोड़ा सा लोन उठा रखा था बैंक से, बैंक से कुछ लोन उठा रखा था, और आप सपोज करो टेन थाउजेंड का इंटरेस्ट फिक्स पे करते थे, दस हज़ार का ब्याज आप फिक्स पे करते ही करते थे। आपकी सेल वन लाख थी तो आपको ब्याज का पता नहीं लगता था, आराम से कोई दिक्कत नहीं होती थी, ब्याज आप पे कर देते थे। कोरोना आया, कोरोना की वजह से आपकी सेल्स है बहुत डाउन चली गई। क्या मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, क्या बैंक आपसे कोई सिंपैथी रख के इंटरेस्ट की कॉस्ट जो है वो कम कर देगा क्या? नहीं करेगा, नहीं करेगा ना। तो वो इंटरेस्ट तो आपको पे करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तो आपकी सेल कम हो रही है, वेरिएबल कॉस्ट भी कम हो रही है, ठीक है, बट आपका इंटरेस्ट का कंपोनेंट उतना का उतना है, सेम टू सेम है, ठीक है। तो ये आपके लिए रिस्क है या नहीं है? रिस्क है। बहुत सारे बिजनेस जो हैं उन्होंने डेप्ट को नज़दीक से देखा और वो रिजल्ट जो आए वो डेप्ट के बहुत भयानक आए, ठीक है। कई बिजनेस तबाह हो गए डेप्ट की वजह से, ख़त्म हो गए पूरे के पूरे। आप बहुत सारी कंपनीज हैं ऐसी जिनके जिन्होंने अब एक तरीके से टारगेट बनाया है कि हम डेप्ट को ख़त्म कर देंगे। Reliance Industries Limited R I L, Mukesh Ambani ने बोला कि हम डेप्ट को पूरा का पूरा ख़त्म कर देंगे, ठीक है, ख़त्म कर भी दिया उन्होंने, डेप्ट फ्री कंपनी बना दी। टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, उसके पास भी डेप्ट ज़ीरो है। टाटा मोटर्स ने सोचा अब हम डेप्ट को ख़त्म कर देंगे, टारगेट बनाया है, लेकिन टाटा मोटर्स के पास बहुत ज़्यादा डेप्ट है, ठीक है। उसने लैंड लैंड रोवर और जगुआर जब हायर करी थी 1997 के आसपास, तब उसने बहुत ज़्यादा पेमेंट किया था और उसकी वजह से डेप्ट बहुत ज़्यादा आया था, ठीक है ना, कंपनी को डेप्ट बहुत ज़्यादा लेना पड़ा था। तो होता क्या है कि अगर बिजनेस की सेल्स डाउन होगी तो आपका इंटरेस्ट का खर्चा कम नहीं होने वाला, वो एज इट इज़ रहेगा, तो नुकसान होगा। लेकिन फ़ायदा सोचो, फ़ायदा कब होगा? आपकी बिजनेस की सेल वन लाख है, बिजनेस की सेल खतरनाक तरीके से बढ़ रही है, ऊंचाइयों पे जा रहे हो आप, आपकी वेरिएबल कॉस्ट भी क्या होगी, बढ़ जाएगी, लेकिन आपकी इंटरेस्ट की कॉस्ट सेम रहेगी। तब आपको बहुत मज़ा आएगा अंदर से कि यार हमारी वेरिएबल कॉस्ट तो बढ़ रही है लेकिन फिक्स कॉस्ट तो सेम रह रही है, ठीक है, सेल्स भी बढ़ गई कितनी ज़्यादा, तो हमें एक्स्ट्रा तो नहीं पेमेंट करना पड़ रहा ना उस पर्सन को, बैंक वाले को जिससे हमने लोन लिया है, या डिबेंचर्स जिससे हमने इशू करें, तो हमें उस पर डिबेंचर होल्डर को कोई ज़्यादा ब्याज तो नहीं देना पड़ रहा है ना, जितनी बात हुई थी, जितना तय हुआ था उतना ही ब्याज देना पड़ रहा है। तो फिर लगता है मज़ा आ गया साहब, मौजा ही मौजा, मौजा ही मौजा, है ना, ठीक है। तो Financial लीवरेज मतलब क्या है, समझ में आ रहा है आपको? Financial लीवरेज और ऑपरेटिंग लीवरेज या ऑपरेटिंग गियरिंग या Financial गियरिंग, गियरिंग मतलब ही डेप्ट होता है, ध्यान रखना। गियरिंग मतलब ही फिक्स कॉस्ट होता है। फिक्स कॉस्ट को यूज करते हैं ना अपन जब, तो उसे बोलते हैं कि बिजनेस में गियर है। आप सेकंड गियर में गाड़ी चला रहे हो, ठीक है ना, आपने गियर बदला, थर्ड पे लिया है, गाड़ी क्या होगी, तेज चलेगी। थर्ड से फोर्थ ले आए और तेज चलेगी, फिफ्थ और तेज। तो जैसे जैसे गियर, लेकिन क्या है, एक रिस्क है, गाड़ी तो तेज चलेगी लेकिन रिस्क क्या है, एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो बिजनेस में same to same fix cost का यही काम होता है। बिजनेस ज़्यादातर इस फाइनेंशियल गियरिंग से दुखी रहते हैं, ठीक है ना, इससे, इस डेप्ट से बहुत ज़्यादा दुखी है। ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट से तो बिजनेस फिर भी इतना दुखी नहीं है जितना किससे दुखी है, फाइनेंशियल गियरिंग से दुखी है। तो हम इस चैप्टर में इसी को ही स्टार्टिंग में समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऑपरेटिंग लीवरेज के बारे में देखते हैं। ऑपरेटिंग लीवरेज क्या होता है, ऑपरेटिंग लीवरेज या ऑपरेटिंग गियरिंग। अब मैं आपको थोड़ा सा फिगर्स के थ्रू समझाऊंगा। ऑपरेटिंग लीवरेज, इसका फॉर्मूला होता है कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। क्या फॉर्मूला होता है इसका? Contribution upon EBIT. सर ये फॉर्मूला याद रखना है क्या? हाँ, सबसे बेस्ट फॉर्मूला ये, ठीक है। वैसे तो कई सारे फॉर्मूले होते हैं लेकिन आपको हमेशा यही यूज करना है। अब ध्यान सुनो ये क्या बता रहा है, इंपॉर्टेंट इंटरप्रिटेशन क्या है। ये बताता है कि अगर हमने वन रुपी या वन डॉलर जो भी बोलना है बोल लो, वन डॉलर की सेल्स में, सेल्स में चेंज हुआ तो हमारा ईबीआईटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, what would be the effect on EBIT if sales change by one dollar, then what would be the effect on EBIT। ये बताता है ऑपरेटिंग लीवरेज, ठीक है। मतलब अगर सेल्स वन से बढ़ गई, अगर सेल्स सपोज करो वन परसेंट से बढ़ गई, सेल्स हमने वन परसेंट से इंक्रीज कर दी, तो कितना परसेंट ईबीआईटी पे इफेक्ट आएगा, कितना परसेंट ईबीआईटी पे इफेक्ट आएगा, ये बताता है ऑपरेटिंग लीवरेज। सर अगर सेल्स वन परसेंट से बढ़ गई तो ईबीआईटी भी बढ़ेगी, इंक्रीज होगी, बट थोड़ा सा ज़्यादा परसेंटेज से इंक्रीज होगी, है ना। अगर सेल्स वन परसेंट से इंक्रीज हुई है तो ईबीआईटी भी इंक्रीज करेगी, है ना, बट थोड़ा सा ज़्यादा परसेंटेज से इंक्रीज करेगी। ध्यान सुनना भी है ना, सब समझ में आ जाएगा अपने आप, थोड़ा टाइम दो मेरे को। अगर सेल्स वन परसेंट से डिक्रीज करेगी तो ईबीआईटी भी डिक्रीज करेगी, लेकिन वन से ज़्यादा परसेंटेज से करेगी। और ये सर ऐसा क्यों हो रहा है कि अगर सेल इंक्रीज कर रही है वन परसेंट से तो ईबीआईटी वन परसेंट से ज़्यादा से इंक्रीज कर रही है, और सेल डिक्रीज कर रही है तो वन परसेंट से ईबीआईटी वन परसेंट से ज़्यादा डिक्रीज हो रही है। ऐसा इसलिए हो रहा है, ज़्यादा इसलिए इफेक्ट हो रहा है बिकॉज ऑफ ऑपरेटिंग गियरिंग या ऑपरेटिंग लीवरेज किस वजह से राइज होता है, because of operating fix cost. ये किस वजह से होता है? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट की वजह से होता है कि अगर आपके बिजनेस की सेल बढ़ी, ठीक है, तो अभी मैंने क्या समझाया था, अगर आपके बिजनेस की सेल बढ़ी तो आपकी फिक्स कॉस्ट तो सेम है, तो आपको मजा आएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके बिजनेस में सेल गिरी तो आप खत्म हो जाओगे पूरे के पूरे, है ना। क्लियर क्या? तो ये ऑपरेटिंग लीवरेज है। सर और थोड़ा सा डेप्थ में जाए, अभी तो चालू हुआ है ना, टेंशन क्यों ले रहे हैं अपन, अभी तो समझना अपन ने चालू किया है, समझने में अपन कंजूसी नहीं रखते बिल्कुल भी। जैसे देखो इसका एक एग्जांपल देखते हैं, आपको फिगर्स के थ्रू ज़्यादा समझ में आएगा। सेल्स है एक बिजनेस की पाँच मिलियन, वेरिएबल कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट है, दूसरे बिजनेस की भी sales variable cost fix cost है। आपको दस परसेंट सेल्स में चेंज करके बताना है कि दोनों में क्या इफेक्ट आया, ठीक है। चलो देखो, पहले फर्म ए को एनालाइज करते हैं। सेल्स कितनी है फर्म ए की? फाइव मिलियन की। वेरिएबल कॉस्ट कितनी है? तीन मिलियन की। तो ईबीआई कंट्रीब्यूशन कितना आया? टू मिलियन, ठीक है, माइनस फिक्स कॉस्ट। कौन सी fix cost? Operating fix cost. अभी अपन ऑपरेटिंग लीवरेज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो ये आ गया ईबीआईटी वन मिलियन का। <coughs> निकालना जरा, वो निकालना, इसमें ऑपरेटिंग लीवरेज निकालना। ये ऑपरेटिंग लीवरेज का क्या फॉर्मूला बताया था अभी? कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। तो कंट्रीब्यूशन टू अपॉन वन, तो टू अपॉन वन कितना होता है बताओ? टू हंड्रेड परसेंट, ठीक है, टू हंड्रेड परसेंट या टू टाइम्स बोल लो आप तो सिंपल। और लीवरेज को अपन टू टाइम्स में बोलते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहता है। तो टू टाइम्स अपना ऑपरेटिंग लीवरेज आ गया। अब क्वेश्चन में क्या बोला कि सेल्स को दस परसेंट से चेंज करके देखो। चलो करते हैं, दस परसेंट से इंक्रीज करते हैं एक बार सेल्स को, ठीक है। तो देखना क्या होता है। सेल्स पाँच मिलियन की दस परसेंट से इंक्रीज होगी तो कितनी हो जाएगी? पाँच पॉइंट पचास, ये हो जाएगा तीन पॉइंट तीस, ये हो जाएगा दो पॉइंट दो, ठीक है। भाई सेल्स बढ़ गई, वेरिएबल कॉस्ट भी सेम प्रपोर्शन में बढ़ती है, कंट्रीब्यूशन भी आप माइनस करोगे तो यही आएगा, सेम प्रपोर्शन बढ़ा। फिक्स कॉस्ट लेकिन उतनी की उतनी रहती है, ठीक है ना। ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट या कोई सी फिक्स कॉस्ट सेम रहती है।
तो ईबीआईटी कितना है? 1.2। अब आपको ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट है। हमारा ऑपरेटिंग लीवरेज कितना है? टू टाइम्स है। कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी निकाला, ठीक है। अब आप ये बताओ जरा कि कंट्रीब्यूशन या सेल्स, चलो ये बताओ सेल्स में कितना चेंज आया, सेल्स में कितना परसेंट चेंज आया? ये तो साफ पता लग रहा है, सेल्स दस परसेंट से बढ़ गई, सेल्स दस परसेंट से बढ़ गई, ठीक है। ईबीआईटी देखना जरा, ईबीआईटी कितना परसेंट चेंज हुआ है? क्या ईबीआईटी भी दस परसेंट से चेंज हो रहा है क्या? चेक करो। वन मिलियन से वन पॉइंट टू मिलियन हो गया तो पॉइंट टू मिलियन बढ़ गया, point two upon one into hundred, percentage निकालना आता है ना, point two upon one into hundred, तो ट्वेंटी परसेंट से ईबीआईटी बढ़ गया। बताना जरा क्या हुआ है ये, इसको आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि ऐसा क्यों हुआ है कि सेल्स दस परसेंट से बढ़ी लेकिन ईबीआईटी बीस परसेंट से बढ़ी, ऐसा क्यों हुआ बताओ जरा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सेल्स बढ़ी, वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ गई। देखो वेरिएबल कॉस्ट भी टेन परसेंट से बढ़ रही है, यहाँ तक सब फिगर सेम रहे हैं, कंट्रीब्यूशन भी टेन परसेंट से बढ़ गया, ठीक है, बट फिक्स कॉस्ट उतनी की उतनी है, इसलिए इसलिए हमें यहाँ पे फायदा हुआ, ठीक है ना। यही तो होता है। अब जो बिजनेस बड़े बड़े, आप छोटे छोटे बिजनेस देख लो, अगर आपकी फैमिली में बिजनेस है तो, फादर वगैरह अगर बिजनेस में है तो, तो आप देखो कि बिजनेस वो करते रहते हैं, सेल्स बढ़ती रहती है, लेकिन हमारे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनकी सैलरी सेल्स के रेशो में थोड़ा बढ़ती है, फिक्स रहती है, तो इसलिए प्रॉफिट या फ़ायदा किसको मिलता है? ओनर को। समझ गए क्या मेरी बात को? सेल्स बढ़ती रहती है लेकिन हमारे फिक्स खर्चे उतने के उतने ही रहते हैं, तो फ़ायदा किसको मिलता है? ओनर को फ़ायदा मिलता है। लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका दूसरा साइड, ठीक है। चलो सेल्स को दस परसेंट से कम कर दो। अब सेल्स पाँच मिलियन की जगह ओरिजिनल फिगर में चेंज करना है, पाँच पाँच मिलियन की जगह दस परसेंट से कम कर दूँ, कितना हो जाएगा? चार पॉइंट पाँच मिलियन। तीन मिलियन की जगह दस परसेंट से कम कर दिया तो two point seven, one point eight, ठीक है, साढ़े पाँच। <coughs> फिक्स कॉस्ट उतनी की उतनी रहेगी वन मिलियन, ठीक है, तो पॉइंट एट आ गया। जरा चेक करना, वन मिलियन पहले ईबीआईटी थी, अब ईबीआईटी कितनी हो गई? पॉइंट एट, तो कितना चेंज आया? Point two, point two upon one into hundred means twenty percent. देख रहे हो यहाँ पे क्या हुआ है, आपकी सेल्स जो कम हुई थी दस परसेंट से कम हुई थी, आपका कंट्रीब्यूशन तक सब कुछ दस परसेंट से कम हो रहा था, बट आपने देखा यहाँ पे कि आपकी ईबीआईटी ज़्यादा तेज़ी से गिर गई। ऐसा ही होता है बिजनेस के साथ, जब उसकी सेल गिरती है तो वेरिएबल कॉस्ट भी गिर जाती है, लेकिन वो बेचारा फिक्स कॉस्ट जो है वो नहीं गिरा पाता, वो उतनी की उतनी ही रहती है, वो उतनी ही सेम रहेगी, खड़ी रहेगी, इससे उसको नुकसान ज़्यादा होता है। समझ गए कि मेरी बात को आप?
ये टू टाइम्स का क्या रिलेवेंस है जो हमने निकाला था operating leverage? Operating leverage two times का मतलब ये है कि अगर हमारी सेल्स में वन का चेंज आएगा, वन परसेंट का चेंज आएगा, तो ईबीआईटी में टू परसेंट का चेंज आएगा। ये जो ऑपरेटिंग लीवरेज निकाला ना, आप सोच रहे होंगे सर ये क्या काम आएगा, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, यही तो सारा काम कर रहा है। अब इसी फॉर्मूले से आप सब चीज़ें समझ सकते हो। टू टाइम्स ऑपरेटिंग लीवरेज का क्या मतलब है कि अगर सेल्स को वन परसेंट से चेंज किया, चेंज मतलब प्लस माइनस कुछ भी, ठीक है, अगर सेल को वन परसेंट, सपोज करो सेल को वन परसेंट से प्लस किया तो ईबीआईटी वन परसेंट से प्लस होगी। अगर सेल को वन परसेंट से माइनस किया तो ईबीआईटी वन परसेंट की जगह टू परसेंट से माइनस होगी, ठीक है। अगर मैंने सेल को, कुछ गलत तो नहीं बोल दिया ना मैंने, अगर सेल्स को मैंने वन परसेंट से इंक्रीज किया तो ईबीआईटी टू परसेंट से इंक्रीज होगी, ठीक है। अगर मैंने सेल्स को वन परसेंट से डिक्रीज किया तो ईबीआईटी टू परसेंट से डिक्रीज होगी, इधर प्लस हो रही थी इधर माइनस हो रही है। तभी तो, तभी तो मैंने जब सेल्स को दस परसेंट से इंक्रीज किया था पहले, तो मेरा ईबीआईटी कितना परसेंट बढ़ा, ट्वेंटी परसेंट बढ़ा। और मैंने जब सेल्स को दस परसेंट से डिक्रीज किया तो ईबीआईटी ट्वेंटी परसेंट से गिरा। समझ में आया? फॉर्मूला क्या है जरा बताना, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी में क्या डिफरेंस होता है बताओ जरा, सोचो अच्छे से सोचो। कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी में क्या डिफरेंस होता है? कंट्रीब्यूशन में से क्या लेस करें कि ईबीआईटी आ जाए, ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। तो ऑपरेटिंग लीवरेज जो है वो किसको कैप्चर कर रहा है? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट को कैप्चर कर रहा है। कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी में ध्यान सोचो क्या डिफरेंस होता है, ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। तो जब मैंने इससे किया तो ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट कैप्चर हो गई यहाँ पे, ठीक है, कैप्चर बोल रहा हूं मैं, ठीक है, हो गई ना कैप्चर, तो इसको कंसीडर करता है। वैसे इसने माइनस करने के लिए बोला नहीं था, लेकिन मेरे को आपको दिखाना था कि देखो क्या हो रहा है। तो जितना फिक्स कॉस्ट ज़्यादा होगा, जितना फिक्स कॉस्ट ज़्यादा होगा उतना ही ऑपरेटिंग लीवरेज ज़्यादा होगा। तो सर ये अच्छी बात है क्या? आप बताओ ये अच्छी बात है या नहीं है? अच्छी बात कब है? जब आपकी सेल्स बढ़ेगी ना, तो आपका अगर सेल्स आप दस परसेंट से बढ़ाओगे तो आपका ईबीआईटी ट्वेंटी परसेंट से बढ़ेगा, क्योंकि आप फ़ायदा कमाओगे तो अपना फ़ायदा अपने, अपने एम्प्लॉयज़ में डायरेक्ट थोड़ा बांटोगे। लेकिन आप ये ध्यान रखना, अगर आपकी सेल्स गिरी तो आप सारा नुकसान खुद उठाओगे, फिक्स कॉस्ट जो है सेम रहेगी, आपके एम्प्लॉयज़ तो उतनी ही सैलरी मांगेंगे जितनी वो मांगते थे, ठीक है।
अच्छा, ये तो मैंने फर्म ए का निकाल के दिखाया, अब फर्म बी का कंपैरिजन कराने के लिए बोल रहा है तो कर लेते हैं, सिंपल है, कुछ नहीं है, ठीक है। अब आप ये खुद देखना है ना, करके देखो एक बार कॉपी में, कुछ भी नहीं है, सिंपल है। Leverage is most easy topic in financial management but very conceptual topic, ठीक है। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट लेस किया, पता है आपको लीवरेज का चैप्टर होता है सीए इंटर के अंदर। जब कोई स्टूडेंट सीए कर रहा होता है तो उसमें सीए इंटर में चैप्टर होता है। इवन जब कोई स्टूडेंट बीकॉम कर रहा होता है ग्रेजुएशन, तो ग्रेजुएशन में भी चैप्टर होता है लीवरेज फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर के अंदर, जिसमें भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट होती है। तो sales minus variable cost, contribution minus fix cost, operating profit या ईबीआईटी, ठीक है। अब देखो कौन ऑपरेटिंग लीवरेज का क्या फॉर्मूला था, पहले तो फॉर्मूला याद कर लो, है ना, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। चलो करके देखो, कंट्रीब्यूशन कितना है फोर, ईबीआईटी कितना है वन, वन मिलियन है ये ना, ठीक है, वन एम लिखा है, तो four upon one means four times. मुझे इस फोर टाइम्स का इंटरप्रिटेशन करके बताओ, सोचो दिमाग में क्या इंटरप्रिटेशन होगा इसका, ऐसे बोलो, अगर सेल्स वन परसेंट से बढ़ जाती है तो, तो ईबीआईटी फोर परसेंट से बढ़ेगी। अगर सेल्स वन परसेंट से घट जाती है तो ईबीआईटी फोर परसेंट से घटेगी, माइनस होगी मतलब, है ना, घटना मतलब क्या होता है, माइनस होता, होता है, लेस। सर करके दिखाओ प्रूफ। मैं सेल्स को दस परसेंट से बढ़ा के देखता हूं, अगर सेल्स दस परसेंट से बढ़ेगी तो ईबीआईटी आप देखना चालीस परसेंट से बढ़ जाएगी। तो पाँच प्लस दस पाँच पॉइंट पाँच, वन प्लस टेन वन पॉइंट वन, ठीक है, four point four. Fix cost same रहेगी, फिक्स कॉस्ट सेम रहेगी, यही तो खेल है पूरा का पूरा, वन पॉइंट फोर। अब सेल्स टेन परसेंट से बढ़ी, ये टेन परसेंट है, दिख रहा होगा, ठीक है। ईबीआईटी देखना कितना परसेंट से बढ़ रहा है, वन से वन पॉइंट फोर हो गया, ईबीआईटी कितना परसेंट बढ़ गया, फोर्टी परसेंट बढ़ गया, बढ़ गया नहीं बढ़ गया। सेल्स दस परसेंट से बढ़ी और ईबीआईटी चालीस परसेंट से बढ़ गया। ये कमाई किस, ये, ये कमाल किसका है, ये है फिक्स कॉस्ट का कमाल है।
अब इसका भयानक रूप देखो, सेल्स को दस परसेंट से कम करो, फाइव में से दस परसेंट लेस करो, साढ़े चार, point nine, three point six, three point six होता है, फोर माइनस फोर, हाँ ठीक है, थ्री पॉइंट सिक्स ही होता है क्या, एक तो कैलकुलेटर लेके हर जगह पे बुरी आदत हो जाती है फिर। पॉइंट सिक्स, पहले सेल्स, पहले E B I T one million थी, अब E B I T point six हो गई, चालीस पॉइंट फोर मिलियन की ई बी I T कम हो गई, point four upon one into hundred, चालीस परसेंट। सेल्स दस परसेंट से गिरी, ई बी I T चालीस परसेंट से गिर गई। लीवरेज कितना था आपका? चार टाइम्स। यही तो बता रहा है वो ऑपरेटिंग लीवरेज के साहब, अगर आपके ऑपरेटिंग लीवरेज बिजनेस में ज़्यादा है ना तो खुश भी हो सकते हो, दुखी भी हो सकते हो। खुश कब होंगे? अगर आपकी सेल्स बढ़ती रहेगी तो आपको बिजनेस में अपने सक्सेस मिलती रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिस दिन सेल्स कम होना चालू हुई उस दिन समझ जाना कि अब टाइम आ गया है, ठीक है। तो फिक्स कॉस्ट को बहुत ध्यान से बिजनेस में एम्प्लॉयड करना चाहिए, लगाना चाहिए, सोचना चाहिए फिक्स कॉस्ट लगाने से पहले कि यार फिक्स कॉस्ट लगाएं या नहीं लगाएं, ठीक है, ये बात है ना। <laughs> तो ऑपरेटिंग लीवरेज का हम क्या फॉर्मूला याद रखेंगे? अच्छा ये बताओ, ये दोनों में इधर तो टेन परसेंट था, ठीक है ना, इधर ऑपरेटिंग इधर ऑपरेटिंग लीवरेज कितना था? ट्वेंटी टाइम्स। तो हमने दस परसेंट फॉर्म ए में दस परसेंट सेल्स इंक्रीज करी थी, बट ईबीआईटी में ट्वेंटी परसेंट चेंज आ रहा था। यहाँ पे दस परसेंट चेंज कर रहे हैं तो चालीस परसेंट चेंज आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? इधर देखो ध्यान से, ये सारी इसकी करामात है। इधर फिक्स कॉस्ट वन मिलियन की है, इधर थ्री मिलियन की है। समझ गए क्या बात को? इधर फिक्स कॉस्ट वन मिलियन की है, इधर थ्री मिलियन की है। ऐसा इसलिए हो रहा है, जिधर फिक्स कॉस्ट ज़्यादा होगी उधर ऑपरेटिंग लीवरेज क्या आएगा? ऑब्वियसली ज़्यादा आएगा, ठीक है। इसलिए इधर ऑपरेटिंग लीवरेज टू टाइम्स आ रहा है और इधर ऑपरेटिंग लीवरेज फोर टाइम्स आ रहा है। जैसे यहाँ पे टू टाइम्स था और यहाँ पे फोर टाइम्स है, ठीक है। फोर टाइम्स वाले को खुश नहीं होना चाहिए कभी भी, खतरनाक मामला है, ठीक है। डेप्ट का क्या है कि डेप्ट का कंपनी पे लीगल, चलो डेप्ट की भी बात अभी करी नहीं अपन ने, ठीक है। Financial लीवरेज में पढ़ेंगे डेप्ट। ये कौन सी फिक्स कॉस्ट की बात चल रही है अभी? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। ईबीआईटी से पहले जो फिक्स कॉस्ट लेस होती है वो ऑपरेटिंग होती है, और ईबीआईटी के बाद जो हम इंटरेस्ट वगैरह लेस करते हैं वो नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट होता है, जिसे Financial फिक्स कॉस्ट भी कहते हैं। तो हमेशा ध्यान रखना, बिजनेस में दो टाइप के रिस्क होते हैं। नाम ही क्या है, बिजनेस में दो टाइप के रिस्क होते हैं। कौन कौन से? एक तो ऑपरेटिंग रिस्क और एक Financial रिस्क। अब हम डिस्कस करेंगे Financial लीवरेज के बारे में। अच्छा सर, ऑपरेटिंग कापलान की बुक देखोगे तो ऑपरेटिंग लीवरेज जो है इसके चार फॉर्मूले दे रखे हैं महान लोगों ने।
लेकिन जो सबसे काम का फॉर्मूला है वो सबसे लास्ट में दे रखा है। तो आपको अगर क्वेश्चन में कुछ ना दे रखा हो तो कौन सा फॉर्मूला लगाना है? कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी ये लगाना है। ये सबसे बेस्ट फॉर्मूला होता है, ध्यान रखना। समझ गए क्या? ठीक है, यही लगाना है। तो सर ये सब फालतू दे रखे हैं, सारे याद करोगे क्या बैठ के, और कोई मतलब भी नहीं है। ठीक है क्या? तो आपको कौन सा लगाना है? Contribution upon EBIT. Sir contribution upon EBIT में क्या डिफरेंस है? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। अगर आप देखोगे सब में फिक्स कॉस्ट ही निकलवा रहा है वो एक तरीके से। जैसे fix cost upon variable cost, तो फिक्स कॉस्ट का कितना परसेंटेज ये चेक करवा रहा है। Fix cost upon total cost, fix cost का टोटल कॉस्ट में क्या परसेंटेज है वो चेक करवा रहा है। ठीक है क्या? Percentage change in EBIT upon percentage change in sales, इसने उल्टा कर दिया इसको, दोनों आंसर सेम आते हैं। वैसे चारों फॉर्मूले आंसर सेम नहीं देते हैं, तो हमें कौन सा फॉर्मूला यूज करना है? कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, जो जो मोस्ट एक्सेप्टेड फॉर्मूला है। ध्यान सुन लो, एक ही बात है ना। और फिर भी अगर याद करने की इच्छा है तो सारे याद कर लो, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है ना, लेकिन करने का कोई फायदा नहीं है। बात मानो, जो कह रहा हूँ वो कर लो, ठीक है। तो इसने क्या लगा रखा है, हमें इस बात से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। हमने अभी जो प्रूफ देखा उससे आपको मतलब होना चाहिए, जो मैंने आपको दिखाया, ठीक है। चलो अब आते हैं Financial लीवरेज पे। अब किस पे आते हैं? Financial leverage. सर ये Financial लीवरेज क्या है, बताया था ना अभी मैंने आपको, ये डेप्ट की वजह से हो रहा है। अब आ रहा है डेप्ट कंपोनेंट। ऑपरेटिंग लीवरेज में क्या था? ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट आ रहा था, वहां पे डेप्ट नहीं आ रहा था। यहाँ पे नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट की हम बात करेंगे। यहाँ पे किसकी बात करेंगे? नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट की। तो नॉन ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट मतलब डेप्ट में क्या आएगा? ब्याज और प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड, ठीक है। ध्यान सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा हूं, ध्यान सुनना एक ही बार में। जैसे सेल्स का इफेक्ट, सेल्स में क्या इफेक्ट आया, सेल्स सेल्स में कितना चेंज करें कि ईबीआईटी पे क्या इफेक्ट आए, ये कौन बताता है? ऑपरेटिंग लीवरेज। सेल्स में कितना चेंज करें कि ईबीआईटी में कितना इफेक्ट आएगा, वो किससे पता लगा? ऑपरेटिंग लीवरेज से। उसी तरीके से ईबीआईटी में कितना चेंज होगा और उससे ईपीएस पे क्या इफेक्ट आएगा वो बताता है Financial लीवरेज। इंपॉर्टेंट बोल दिया मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट है ना। जैसे सेल्स का और ईबीआईटी का रिलेशन किससे पता लगता है? ऑपरेटिंग लीवरेज से, ठीक है। <coughs> वैसे ही ईबीआईटी और ईपीएस का रिलेशन कैसे पता लगता है? Financial लीवरेज से। ईपीएस मतलब कि शेयरहोल्डर्स के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा, कि शेयरहोल्डर्स के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा, ठीक है। अब आपको इसका फॉर्मूला याद रखना है, एक ही फॉर्मूला याद रखेंगे हम लोग, तो पूरी दुनिया भर के फॉर्मूले याद नहीं रखेंगे। ये वाला जो बेस्ट फॉर्मूला होता है कैपिटल गियरिंग का, ठीक है। क्या फॉर्मूला है? डेप्ट plus preference share capital upon long term capital into सौ। Note that preference share are usually treated as डेप्ट, ठीक है, वो मैंने आपको बता दिया क्यों करते हैं। तो डेप्ट plus preference share upon total long term capital, इससे क्या पता लग जाएगा बिजनेस में डेप्ट आपके कितना है, ठीक है। जैसे देखो, since preference share are treated as डेप्ट finance, preference share dividend is treated as a डेप्ट इंटरेस्ट इन दिस, मतलब कुल मिला के डेप्ट ही मानना है। अब अपन को एक क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, इसको हम दो तरीके से सॉल्व करेंगे। एक तो ये, अच्छा फाइनेंशियल लीवरेज चालू हो चुका है, equity gearing and capital gearing, ठीक है। देखो डेप्ट यूज क्यों करते हैं बिजनेस, ताकि कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होती है, ठीक है ना। हमने पढ़ा है ना कॉस्ट ऑफ कैपिटल में, कैपिटल स्ट्रक्चर में भी आगे यही देखेंगे। डेप्ट यूज करने से शेयरहोल्डर्स को बेनिफिट होता है। एक बेनिफिट क्या होता है, क्योंकि कॉस्ट ऑफ कैपिटल डेप्ट, मतलब डेप्ट की कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होती है। अपन को पता होगा कि कॉस्ट ऑफ डेप्ट is always less than cost of equity. तो अगर हम इंटरेस्ट जो है, इंटरेस्ट मतलब कॉस्ट ऑफ डेप्ट कम होती है, तो अगर वो हम एम्प्लॉय करें बिजनेस के अंदर, डेप्ट यूज करें बिजनेस के अंदर, तो उससे जो शेयरहोल्डर्स को कुछ ना कुछ फायदा होता है, ठीक है, क्योंकि कॉस्ट डेप्ट को कॉस्ट कम देनी पड़ती है, तो जो बचता है प्रॉफिट एक्स्ट्रा किसके पास चला जाता है, इक्विटी शेयरहोल्डर्स के पास चला जाता है, जिसे बोलते हैं ट्रेडिंग ऑन इक्विटी, जिसे टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, ट्रेडिंग ऑन इक्विटी, ठीक है। धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो, statement of financial position for this company, non current assets, current assets, total assets, equity share, equity share premium मतलब ये सिक्योरिटी प्रीमियम होगा, प्रेफरेंस शेयर रिजर्व्स, ये घुसपैठिया है, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। Loan notes, current liability, trade payables, bank overdraft, total equity and liabilities, equity gearing and capital gearing. तो पहले आप कैपिटल गियरिंग निकालो। सर कैपिटल गियरिंग का फॉर्मूला, आप सारे के सारे जो फिक्स कॉस्ट वाले अमाउंट हैं उसको न्यूमरेटर में रख दो। फिक्स कॉस्ट वाली कैपिटल, फिक्स कॉस्ट वाली लॉन्ग टर्म कैपिटल, तो कौन कौन सी है, एक तो 2.5 का तो प्रेफरेंस शेयर है, और डेप्ट, डेप्ट कितना है, लोन नोट्स मतलब ये डिबेंचर होते हैं, 10% इंटरेस्ट रेट है उसकी, ठीक है, अपॉन ये सॉरी ये क्या कर दिया मैंने, 10 क्यों लिखा, 8 है ना, Upon upon total capital. Total capital कितनी है? टेन इक्विटी शेयर हैं, तीन के रिजर्व्स हैं, ठीक है, और प्लस तीन नहीं, टेन इक्विटी कैपिटल है, तीन के सिक्योरिटी प्रीमियम है, ढाई का रिजर्व्स अलग से है, upon total long term capital करनी है, ध्यान रखना। तो प्रेफरेंस शेयर भी जोड़ देते हैं डेढ़ के, ऊपर डेढ़ आएगा, तो प्रेफरेंस शेयर भी जोड़ देते हैं डेढ़ के, और लोन नोट्स भी जोड़ देते हैं। तो सिंपल, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल चीज़ है। क्या करना है देखो, लॉन्ग टर्म डेप्ट plus preference share upon total long term capital, ठीक है, ये करना है। तो प्रेफरेंस शेयर हो गया डेढ़ का, और एट का हो गया लोन नोट्स, और टोटल कैपिटल में ये इक्विटी शेयर, प्रीमियम और ये रिजर्व्स। करके देखो, 1.5 प्लस 8 9.5, 10 प्लस 3 2.5 25, 38%। मतलब बिजनेस में जो फाइनेंशियल गियरिंग का रेशो है, फाइनेंशियल गियरिंग का वो कितना है भाई, वो है हमारा 38%। मतलब टोटल जो डेप्ट है, टोटल जो डेप्ट है, प्रेफरेंस शेयर को भी मैं डेप्ट बोल रहा हूँ, ध्यान रखना, प्रेफरेंस शेयर को भी मैं डेप्ट बोल रहा हूँ। तो जो टोटल डेप्ट है वो टोटल कैपिटल का कितना पार्ट है, 38% पार्ट है। ये जितना ज़्यादा होगा उतना बिजनेस में खतरनाक स्थिति है। आगे धीरे धीरे आपको पता लग जाएगा डेप्ट, डेप्ट कितना परेशान करता है बिजनेस को, है ना। ये इक्विटी वाला पार्ट था, ये डेप्ट वाला पार्ट है, ठीक है। तो टोटल कैपिटल आ गया। दूसरा क्या बोला था इसने, इक्विटी गियरिंग निकाल के बताओ। इक्विटी गियरिंग कैसे निकलेगा, देखो जो भी लॉन्ग टर्म डेप्ट प्लस प्रेफरेंस शेयर है अपॉन इक्विटी वाला पार्ट नीचे रख दो, डेप्ट वाला पार्ट ऊपर रख लो, डेढ़ प्लस आठ, ठीक है, और इक्विटी वाला पार्ट कितना है, ten plus three plus two point five into सौ, ठीक है। तो डेढ़ प्लस आठ साढ़े नौ, साढ़े नौ बटा पंद्रह पॉइंट पाँच, तो आ जाएगा इकसठ पॉइंट उनतीस percent, sixty one point two nine percent, ठीक है। तो sixty one point two nine और अड़तीस परसेंट। अब देखो कई लोग कहते हैं कि ये जो बैंक ओवरड्राफ्ट है ये भी क्या हो सकता है, ये भी एक लॉन्ग टर्म लोन हो सकता है। लॉन्ग टर्म लोन कब हो सकता है? जैसे वर्किंग कैपिटल में हमने देखा था कि अगर मान लो ये पूरे साल भर चलने वाला लोन है, मतलब बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा पूरे साल भर रहता है, हर रोज हमें इतने की बैंक ओवरड्राफ्ट जरूरत पड़ती है, तो क्यों हम इसे करंट लाइबिलिटी कहें, तो नॉन करंट लाइबिलिटी मान लो ना। तो आपको इस झमेले में नहीं पड़ना, आप इसको करंट लाइबिलिटी मानो, ठीक है, तो ज़्यादा बढ़िया है, बस इतना सा निकाल के छोड़ दो। क्लियर क्या? डेप्ट का इंटरप्रिटेशन आपको जैसे cost of capital, capital structure पढ़ोगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग वैसे भी डेप्ट का इंटरप्रिटेशन, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लो क्या बोल रहा है, impact of financial gearing, calculate the impact on firm C of ten percent fall in sales and comment on your result, ठीक है। तो पहले इसको एक बार बना लेते हैं अपने स्टाइल के अंदर। सेल्स देखो सारे फिगर थाउजेंड में ही है तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, इसको पूरा लिख लेते हैं। टेन थाउजेंड, वेरिएबल कॉस्ट कितनी है? वेरिएबल कॉस्ट है टू थाउजेंड की, तो कंट्रीब्यूशन कितना आया आठ हज़ार का। Operating fix cost, operating fix cost कितनी है पाँच हज़ार की, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मीन्स ईबीआईटी जो आया वो कितना आया हमारा तीन हज़ार का, इसमें से इंटरेस्ट लेस कर देते हैं दो हज़ार। ज़्यादातर क्वेश्चन में आपको प्रेफरेंशियल मिलेगा ही नहीं, बहुत कम क्वेश्चन होंगे जहाँ पे आपको प्रेफरेंशियल मिलेगा। अर्निंग बिफोर टैक्स आ गया एक हज़ार का। अब हम लेके आते हैं भूचाल, है ना, दस परसेंट सेल्स को कम करते हैं, करके देखो जरा, सेल्स को दस परसेंट कम, सेल्स दस परसेंट कम नौ हज़ार, ये अट्ठारह सौ, बहत्तर सौ, फिक्स कॉस्ट कितनी हो जाएगी पाँच हज़ार की, पैंतालीस सौ लिख दूँ, फोर्टी फाइव हंड्रेड, नहीं सर फिक्स कॉस्ट तो फिक्स रहती है, वो क्यों कम होगी, तो ट्वेंटी टू हंड्रेड और ये इंटरेस्ट, इंटरेस्ट भी टेन परसेंट कम कर दें, नहीं इंटरेस्ट भी सेम रहेगा टू हंड्रेड। अब खाली इसके नंबर नहीं मिलेंगे, आपने निकाल दिया और खुश हो गए, इसका कुछ एनालिसिस भी करके देना पड़ेगा। जैसे इसमें तो केवल वो पूछ रहा है कि हाँ सब पे कमेंट करो, तो चलो पहले ऑपरेटिंग लीवरेज के हिसाब से देखते हैं। ऑपरेटिंग लीवरेज का क्या फॉर्मूला था, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, निकाल के देखो कंट्रीब्यूशन कितना है आठ हज़ार, ईबीआईटी कितना है तीन हज़ार, तो आठ हज़ार अपॉन तीन हज़ार two point six seven. Financial leverage नहीं निकाल सकते इसमें क्योंकि क्वेश्चन में दे नहीं रखी डेटा है ना, ठीक है, इक्विटी और डेप्ट का, बट हम किसी और तरीके से Financial लीवरेज यहाँ पे कमेंट करेंगे। टू पॉइंट सिक्स का वैसे क्या मतलब है? टू पॉइंट सिक्स का मतलब है कि अगर सेल्स में दस परसेंट का चेंज होगा, सेल्स में अगर वन परसेंट का चेंज होगा, वन परसेंट का, तो ईबीआईटी में टू पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट का चेंज होगा। तो अगर हमारी देखो सेल्स दस परसेंट से कम हो रही है तो ईबीआईटी देखो कितना कम हो रही है, आठ सौ से, यहाँ पे एट हंड्रेड, तो eight hundred divided by three thousand into hundred, तो 26.67 है ना, देख रहे हो। तो हम पहला कमेंट क्या लिखेंगे कि सेल्स हमारी 10% से कम हुई बट हमारी ईबीआईटी 26.67% से कम हो रही है because of operating fix cost. लेकिन ईबीटी देखो, ईबीटी का क्या हालत है। ईबीटी आपकी 1000 थी पहले, अब 200 रह गई, 800 से कम हुई। 800 अपॉन 1000 इंटू 100 मीन्स ईबीआईटी आपकी 80% तक कम हो गई है। ईबीटी सॉरी ईबीटी आपकी 80% तक कम हो गई है। क्यों कम हो रही है 80%? सोचो, बिकॉज ऑफ इंटरेस्ट। मीन्स आप देखोगे तो यहाँ पे कि 80% में से 26% तो पहले ही इसकी वजह से चेंज आ गया था, ठीक है ना। ये टोटल देखो चेंज कितना है, 80%। ईबीटी कितना चेंज हो रही है, 80% से कम हो गई ईबीटी, अर्निंग बिफोर टैक्स। उसमें से 26.6%, 67% तो किसको एट्रीब्यूटेबल है, ऑपरेटिंग लीवरेज को। क्यों? क्योंकि हमने देखा कि ऑपरेटिंग लीवरेज 2.67 आ रहा है टाइम्स, और सेल्स हमारी 10% से कम हुई तो ईबीआईटी हमारी 26.67 से कम हुई। तो बाकी सारा जो एट्रीब्यूटेबल है वो किसकी मेहरबानी है, सारी Financial लीवरेज, मतलब इस इंटरेस्ट की मेहरबानी है, मतलब डेप्ट की मेहरबानी है कि 80 माइनस 26.67 मीन्स 53% के आसपास वो डेप्ट की वजह से आपकी ईबीटी कम हुई है, ठीक है ना। तो ये इंटरप्रिटेशन करके आपको दिखाना पड़ेगा। बहुत ही इजी स्टफ है ये, इसमें कुछ भी नहीं है, सिंपल टॉपिक है एकदम, ठीक है। आपको एक फॉर्मूला याद रखना है ऑपरेटिंग लीवरेज का, ठीक है, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, और मतलब याद रखना है कि सेल्स में चेंज कितना आया, सेल्स में क्या चेंज करें कि ईबीआईटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो उसे बोलते हैं ऑपरेटिंग लीवरेज। और Financial लीवरेज क्या होता है कि ईबी, ईबीआईटी पे चेंज करने की वजह से ईबीटी पे या अर्निंग पर शेयर, शेयरहोल्डर्स की अर्निंग पे क्या इफेक्ट आएगा, ठीक है। तो कई बार ये अच्छा भी रहता है, कई बार ये नुकसान भी रहता है। Financial लीवरेज किस वजह से राइज होता है, बिकॉज ऑफ इंटरेस्ट कॉस्ट। और ऑपरेटिंग लीवरेज किस वजह से राइज होता है, ऑपरेटिंग फिक्स कॉस्ट। इतना सा ध्यान रख लोगे तो भी मोर देन सफिशिएंट है, आराम से काम चल जाएगा। बहुत बड़ा क्वेश्चन आप मतलब एक्सपेक्ट मत करना कि ऑपरेटिंग लीवरेज और Financial लीवरेज पर डायरेक्टली बड़ा क्वेश्चन आएगा। बड़े क्वेश्चनों के अंदर छोटा पार्ट आएगा कि बताओ इसका लीवरेज कैसा है, तो लीवरेज मतलब ही समझ जाना फिक्स कॉस्ट है, ठीक है ना, क्लियर।